कैसे हो आपसब मैं आपर आउल चोधरी और आज आपको बताने वाला हूं मैं आज आपको बताने वाला हूं मही अगेश्ट बीलिनियर आप 2.0ड तक कि यह कभी भी चो शक्ति जैसे को इन नया परसन इसके अंदर एड़ होता है यह रिपोर्ट अपने आप से चैनल जाती है आगे कभी भी साल बर के अंदर चेह महीने के अंद्रिया कभी भी एड़ अब इसमें में टो फाइफ की बात करने वालों आए इस्थार्ट करते है नमर फाइफ नमर फाइफ प के दुनिया की सबसे बड़ी और बाउट इसके अंदर ब zeg आई अंधर इस अंदर इसमें संग्लास कम्पनीम उनगलास जाते है उट जर्ट इससे अंदर रेबन का इंडिया के लिप तो भी इस इंडर में आता है और इसमें मतलब सारे शाय से हमी पार्ट साजाते हैं इस कंपनी के जैसे कि इसमें साइट गुची अर्मानी यह वी 수 yan जो मैंने इनकी वेब साइड पर देखे हैं वो भी इसमें आते हैं दुनिया की बहुत बड़ी कमपणी है तो उसके कारण यह जो है वो बिलिनियर बन गए थे अब नेक्स्ट बात के लेता हूं नंबर 4 पे केविन डेविड लेमन की केविड डेविड लेमन 21 साल की उमर में जर्मानी के जो हैं वो बिलिनियर बन गए थे और इनके जो फादर उनका नाम है कुल्ट्रेट लेमन और इनका बड़तु आता हूं सितंबर 2002 के अंदर वो आता हैं इनके कंपणी का नाम है डीम डोड़जी मार्केट ठीक है अब बात करते हैं नंबर 3 की किम जूंग गॉन जूंग वान साउथ कोरिया के हैं और यह 20 साल की उमर के अंदर ही बिलिनियर बन गए थे और इनका जो मार्केट हो है ओनलाइन गेमिंग का और इनकी जो कंपणी हो है निक्षोन अब नेक्स्ट है नमर सेकिंड पर नमर सेकिंड पर जो मैंने आपको बताए है लुकादिल विचोई इनके ही एक बर्दर है ठीक है वो नमर दूसरे के स्थान पर आते हैं इसके अंदर उनका नाम है सिलमेंटी डल विचोई वो इक लिए रहने वाले हैं और वही सहम कंपणी है इनकी उसका नाम है इसलिए लेक्षी टिको और डिलफन इसके अंदर बहुत सारे और मैंने आपको बताई दिया और यह संग्लासिस की दुनिया की सबसे बड़ी कंपणी इनके फादर का जो नाम है वह है लियनार्डो विचोई और इनकी जो डेटो बर्त है वह है 14 मई 2004 और यह उन्मोस्ट 19 साल की उमर के अंदर है जो है दुनिया के सबसे बड़े बिलीनियर बन गया अब मैं बता रहे वारा हूं नम्मर बन पे जो है बिलीनियर जो बना था 19 साल की उमर में उनके बारे में बताने वारा हूं उनका नाम है लिवियो लिवियो व्योग्ट लीविया व्योक्ट 19 साल की उमर के अंदर बिलीनियर बन गए थी यंगेस्ट और इनकी जो जब ये बिलीनियर बनी थी तब इनकी जो प्रोपटी थी अल्मोस्ट वो थी 1.1 बिलियन डॉलर और इनकी जो डेटो परते वाद 10 जुलाई 2004 है और ये ब्राजील की है उपादे व्योग नार्च जो फेरं इनकी एक लेट्न अमेरिका की कंपडी है गोड़ स्ट एक को अदसित के हिलेक्टिकल बेर मौन पैड़न को क्यों सॉंत है ये कंपनी से चुए इंस Mozart कि नहीं स्पून странius पर. तो मैंने आपको यह बारे में बारे में बारे में वीडियो लाइक करना और आपको लगता है कि इंफॉर्मेशन अगर शेयर करनी इची है तो ठीक है जरूर शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स के साथ